3, 2, 1, 0.
Lift off normal.
Bright morning of the New Year's Day made brighter by a majestic liftoff. PSLV C-58 carrying India's X-ray polarimetric satellite towards its destination.
2024 का आज पहला दिन है और आज ही के दिन isro को बड़ी कामयाबी मिली है। isro ने अब से कुछ देर पहले एक्सरे पोलारिमीटर नाम के सैटेलाइट को लॉन्च कर दिया है। श्रीहरिकोटा अंतरिक्ष केंद्र से PSLV C-58 rocket की मदद से इस सैटेलाइट को लॉन्च किया गया है।
कि इंडिया ने आज अपनी एक सैटेलाइट लॉन्च की है PSL में। अगर बात की जाए, हम कंपैरिजन डिफेंस के हवाले से करते हैं इंडिया के साथ, लेकिन वो आए दिन कोई ना कोई डिफेंस टेक्नोलॉजी लॉन्च करते हैं, कोई ना कोई स्पेस टेक्नोलॉजी के हवाले से अगर बात की जाए उनकी कोई ना कोई लॉन्च होती है। पाकिस्तान में इस पर काम क्यों नहीं हो रहा?
1st January 2024, yet another successful mission of PSLV has been accomplished.
PSLV C-58 का हमने सफलतापूर्ण उत्थापन देखा और यह अपनी उद्दिष्ट कक्षा की ओर निरंतर बढ़ता हुआ प्रथम चरण का निष्पादन पूरी तरह सामान्य।
जो स्पेस के अंदर उन्होंने जो प्रोग्रेस की बड़ी स्टडी प्रोग्रेस थी, इन्वेस्टमेंट में की, वहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स पर एक ऑर्गेनाइजेशन भी उस तरह से, और फिर जो उनको लीड कर रहे थे वो साइंटिस्ट थे बेसिकली। जैसे तो इंडिया का जो अचीवमेंट है मेरा ख्याल है सबसे बड़ी है कि वो जो साइंटिफिक कम्युनिटी थी जिन्होंने स्पेस पे काम किया, उनकी एक स्पेशलाइजेशन और एक्सपेंशन हो गया जिन्होंने आज इंडिया को इस मुकाम पर पहुँचा दिया, जो कि एक प्रेस करने की बात है।
मैं तो ये कहूँगा कि इसमें नो डाउट किसी किस्म का कोई शक किसी को भी नहीं होना चाहिए। मुझे क्या आपको भी पता है कि जैसे वो इस टाइम तरक्की कर रहा है, जैसे खुद को डेवलप कर रहे हैं, जैसे उसकी इकॉनमी सेट है, वो कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, वो जो कहते हैं वो करते हैं।
हम देखते हैं कि जो एडवांस कंट्रीज़ हैं जिनके पास टेक्नोलॉजीज़ है वो अपनी एक सुप्रीमेसी इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, तो they will continue to do जो वो उनके इंटरेस्ट के अंदर।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का Hindustan Special के एक और नए वीडियो में। दोस्तों 2024 के पहले ही हफ्ते में जो isro है उसने एक बहुत बड़ा धमाका कर दिया। और दोस्तों धमाका ये है कि एक और जो व्हीकल्स है वो लॉन्च कर दिया गया है। दोस्तों कहीं ना कहीं चंद्रयान पर जिस तरीके से हमारा सक्सेसफुल जो मिशन है वो सक्सेसफुल रहा था, उसके बाद से जो isro है वो और भी बड़े बड़े काम कर रही है। और दोस्तों इन सब चीज़ों को देखकर pakistani media काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड है, क्योंकि अगर उनकी रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो आज तक तो किसी ने उनका नाम भी नहीं सुना होगा। और isro जो कि जिसका स्थापना जो है वो पाकिस्तान के जो संगठन है उसके बाद हुआ था। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो हमारा पहला रॉकेट है उसको साइकिल पे ले जाया गया था, और वो सब कहानी तो आपने सुना होगा। और वहाँ से आज तक का सफ़र जो है वो जिस तरीके से रहा है उसको देखकर जो इंडिया के वैज्ञानिक और पूरी दुनिया के वैज्ञानिक वो गर्व भी करते हैं कि कैसे यहाँ से उठकर जो है वो आज isro जो है वो bharat की ऑर्गेनाइजेशन है वो यहाँ तक पहुँच गई कि मून पे सक्सेसफुली जो है वो लैंड कर चुकी है। और आज पूरी दुनिया जो है वो चाहती है कि हमारा जो मिशन है जो भी लॉन्च करना है वो हम bharat के द्वारा ही लॉन्च करवाएं। और कई देशों ने अपना जो जो लॉन्च है वो Bharat से ही करवाया था। दोस्तों ये दिखाता है कि Bharat के ऑर्गेनाइजेशन isro के ऊपर पूरी दुनिया का कितना ज़्यादा ट्रस्ट बना हुआ है। तो चलिए वीडियो में चलते हैं और देखते हैं pakistani media का इन सब चीज़ों पे क्या रिएक्शन है।
पाकिस्तान में नेशनल लेवल पे अवेयरनेस है कि हमें स्पेस में जाने की, फॉर एग्जांपल एक अर्ज होती है लीडरशिप में, डिफरेंट स्टेक होल्डर्स में?
लेकिन जब आप विजन बना लेते हैं और एक आपकी एक नेशनल लेवल पे कमिटमेंट हो जाती है तो फिर हर चीज़ डूएबल है। और जैसे आपने खुद शुरू में कहा था कि हमने स्टार्ट पहले किया था, हमारा पहले एक सेटेलाइट गया था रहबर वगैरह, और हमने कब उसको लॉन्च किया था, 1990 की बात है। तो उसके बाद जो है हमने इस चीज़ों पे फोकस ही नहीं किया और इसको हमने इतना ज़रूरी नहीं समझा, तो इस वजह से हम वो आए।
इंडिया ने अभी आज एक सैटेलाइट लॉन्च की है PSLV। Pakistan की बात की जाए, हम सैटेलाइट लॉन्च क्यों नहीं करते? मतलब करते होंगे लेकिन कभी नज़र नहीं आती। अगर isro की और सुपारको का कंपैरिजन किया जाए, क्या कंपैरिजन आपको लगता है? और टेक्नोलॉजी में हम अगर पीछे हैं तो क्यों पीछे हैं?
दूसरा जो कंपटीशन का again important point, I think आजकल की दुनिया में हमें कंपटीशन की बात नहीं है, अपने से compete करना चाहिए। जो आप अपने एक कहें कि जी यस हमने ये करना है, ये हमारे लिए ज़रूरत है, ये हमारे मुल्क के लिए ज़रूरत है, हमारे पास टेक्नोलॉजी है, हमारे पास लोग हैं, तो फिर जब आप इस तरह से कंपटीशन अपना करते हैं और अपना एक विजन बनाते हैं तो फिर ऑफ कोर्स आप you can do anything.
मुकाबले में पाकिस्तान भी कुछ करेगा?
पाकिस्तान क्या करेगा आप मुझे बताएं, आप बता सकते हैं क्या करेगा? कुछ भी नहीं करेगा। आप कह रही हैं पाकिस्तान आगे नहीं, पाकिस्तान आ गया, देखो पीछे इंडिया है, आगे मैं हूँ, ऐसे आ गया। ऐसे तो हम बातों से जितना मर्जी पाकिस्तान आगे हो जाए, बात होती है काम करके दिखाने की। उधर का एक वक्त था, उधर का 1 रुपया, इधर का कहते थे 1.5 होता था, अभी उधर का इधर 3 रुपये है। क्या तरक्की किस हिसाब से पाकिस्तान को आप कह रहे हो? किस आप क्रिकेट की बात कर लो आगे नहीं है, ठीक है। अब आप मैन्युफैक्चरिंग की बात करो, पाकिस्तान में क्या मैन्युफैक्चर हो रहा है मुझे बताओ। अपनी मैन्युफैक्चरिंग एक बताओ जो पाकिस्तान में हो रही है, कि वो हो रही है मैन्युफैक्चरिंग? आईफोन वाले किधर है, इंडिया में लॉन्च का अपनी यानी कि ब्रांच कर रहे हैं, और हंडाई वाले पाकिस्तान में थे, उठ के वहाँ पे चले गए हैं। अमेज़न आया, अमेज़न भाग गया। मैं तो ये कहूँगा कि इसमें नो डाउट किसी किस्म का कोई शक किसी को भी नहीं होना चाहिए। मुझे क्या आपको भी पता है कि जैसे वो इस टाइम तरक्की कर रहा है, जैसे खुद को डेवलप कर रहे हैं, जैसे उसकी इकॉनमी सेट है, वो कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। वो जो कहते हैं वो करते हैं। हमारे पास तो करने के लिए बातें, हम बातें ही कर सकते हैं, लेकिन इंडिया वाले वो जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं, और अगर वो कह रहे हैं तो ज़रूर करेंगे, इसमें कोई शक नहीं है, मुझे तो नहीं है भाई।
उन्होंने कहा है कि ये जो सैटेलाइट होगी ना, ये मिलिट्री सैटेलाइट होंगी जो पाकिस्तान, इंडिया और इंडिया और चाइना के बॉर्डर पर भी नज़र रखेंगी। अगर हम देखें तो डिफेंस सेक्टर में इंडिया ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा एडवांस है, काफ़ी तरक्की कर चुका है, और इस तरह की सैटेलाइट क्या पाकिस्तान के लिए ख़तरा साबित हो सकती हैं?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि मेरी बात सुने, इंडिया को इतना कुछ करने के लिए हमारे लिए ज़रूरत नहीं है। हमारा किसको नहीं पता, ऑलरेडी हम एक्सपोज हैं, इससे ज़्यादा क्या एक्सपोज होंगे कि आप मिलिट्री स्पेस बना के यानी कि हमारे पे नज़र रखें। क्या जाना है, किसको नहीं पता पाकिस्तान का, अल्लाह माफ़ करे डिफाल्टर होते होते बचा है, जो हालात पाकिस्तान के चल रहे हैं इस पर नज़र रखना मेरा नहीं ख्याल बनता। अगर सिर्फ हमारे लिए इतना खर्चा कर रहे हैं तो मैं कहूँगा ना करो, छोड़ो यार, क्या कर रहे हो। हाँ चाहे
हमारे यहाँ पे गवर्नमेंट लेवल पे नहीं काम हो पा रहा।
होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। मेरे ख्याल से बहुत टाइम हो गया है, बल्कि अभी तक मैंने नहीं सुना कि पाकिस्तान का स्पेस में कहीं पाकिस्तान अपना किरदार अदा कर रहा है।
अगर करते भी हैं तो वो चाइना के साथ कोलैबोरेशन के साथ, मतलब वो हमने बस वो चाइना के साथ, चाइना ने काम कर,
वो तो जी चाइना का विजन है ना, चाइना आपको कोलैब करा के आपके साथ काम कर रहा है, आप अपनी क्या ट्राई कर रहे हैं? ये इस चीज़ से फ़र्क पड़ता है ट्राई करने से, और वो ज़ीरो है।
ठीक है। तो इंडिया वाले अगर कर रहे हैं, उनके क्या वजह है? मेरा क्वेश्चन ये था, विजन का फ़र्क है या उनके एजुकेशन सिस्टम का फ़र्क है या फिर कुछ और डिफरेंस है उनका?
देखें जी, जब आपका एक चीज़ का विजन होता है तभी आप उस चीज़ के लिए ट्राई करते हैं, फिर ही आप उस चीज़ के लिए फंडिंग जनरेट करते हैं। जब आपका विजन नहीं है तो आप लोग कुछ भी नहीं है। विजन स्टार्टिंग पॉइंट है और उसके बाद बाकी सारी चीज़ें आती है कि आपने उसको किस तरह प्रोसीजर को लेके चलना है।
ठीक है।
अच्छा, आप इंडिया के अगर स्पेस प्रोग्राम्स की बात करें तो हमने इस साल देखा 2023 में इंडिया ने चंद्रयान 3 मिशन लॉन्च किया, जिसके बारे में आपने बताया कि चांद के साउथ पोल में कदम रखने वाला इंडिया पहला मुल्क बना। इंडिया ने अपना सोलर मिशन लॉन्च किया और सैटेलाइट तो लॉन्च करना मेरा ख्याल है इंडिया के लिए कोई बड़ा काम नहीं है। वो सैटेलाइट व्हीकल्स उनके पास मौजूद हैं, वो तो ऐसे चुटकी में जो है वो सैटेलाइट लॉन्च कर सकते हैं। लेकिन 5 सालों में 50 सैटेलाइट लॉन्च करना ये कितनी बड़ी बात होगी, वो भी स्पेशली इंटेलिजेंस गैदरिंग के लिए।
मेरा ख्याल है वो कोई भी काम कहते हैं ना तो उन्होंने पूरा प्लान होता है, पता नहीं वो कब से प्लानिंग कर रहे हैं। जस्ट उन्होंने बताया अब शेयर यानी कि वर्ल्ड के साथ अब किया, उनका बहुत पुराना ओल्ड प्लान होगा। चांद का भी सरप्राइज ही मिला था, सुबह उठ के पता चला था कि इंडिया यानी कि चांद पे पहुंच गया, हम यहाँ पे ही हैं। तो यही बात होगी उधर भी। तो अगर 5 साल में कह रहे हैं ना तो कोई मुश्किल नहीं है। सैटेलाइट किसके लिए पाकिस्तान चाहे कर सकता है, लेकिन करना नहीं चाहते। पाकिस्तान ने इंडिया से पहले प्लान बनाया था।
अरे पाकिस्तान ने प्लान ज़रूर बनाया होगा, लेकिन पाकिस्तान ने आज तक अपनी एक भी सैटेलाइट लॉन्च नहीं की। हमने आज तक जितनी भी सैटेलाइट भेजी हैं।